कि कैसे हो आप सब बहुत अच्छे होंगे सब की पढ़ाई पी काफी मस्त चल रही होगी जिसको और अच्छा बनाने के लिए आ गई है आपकी अपनी खुश्बूमा आपको पांच सीक्रेट हैक्स बताने वाली हैं आपके चाप्र कंट्रोल एंड कोडिनेशन से जिनको फॉ क्योंकि सेशन बहुत ही चोटा सा होने वाला है बस रिफ हैक्स बताने वाली हूँ जो आपको एक्च्छिली में अपनी गुन्नुमाम के साथ फॉलो करना है नथिंग एल्स यू आफ तो तो विडाव वेस्टिं आर डाम लेट्स बिगिन आर सेशन हैर वी गो तो हमें पता सब्सक्राइब नास्टिक मूवमेंट्स और हुमन हॉर्मोन के बारे में पढ़ा है है ना यही सब चीज़े तो पढ़ी है तो सबसे पहला है कि आप लोगों के लिए सिर्फ एक चीज यही रहेगी कि एंसी आर्टी पे फोकस करना है क्या करना है ओनली यू हाफ टू फोकस और फोकस करना है और कहीं इधर उधर भागने की जरूरत नहीं है रिमेनिंग जो रिविजन होगा उन चार दिनों में आपकी गुन्नुमाम उसकी रिस्पोंसिमिनिटी लेती है पूरी-पूरी बायो को में फोनने के लिए रेडी आपकी अपनी गुन्नुमाम जरूर करें सेकेंड चीज मैं आपको हमेशा बोलती हूं जब भी कोई भी चीज रिविजन की आपको जैसे रिफ्लेक्स आर्क हो गया ब्रेन के फंक्शन्स हो गया ट्राइटू लर्न देम विधे हैल्प और राइटिंग लिख करके प्रैक्टिस करना और लिखने का मतलब यह नहीं ल बसे अबिक घंच मैं लेर्ली खुशन्स ल्रीक करना कर नहीं है कि दो शिक अट्रण यहीं अर्टिकिस का डर्ण का डैग्राम लेबलिंग करने के लिए बहुत पूँछा जाता के लिए लेकिन लेबलन करने के लिए बहुद पूछी लेगा णिविए रिपार्टिकृस functions पूछ लेगा, क्या पूछ लेगा, particular labeled part से वो आप से functions जरूर पूछेगा, तो make sure जरूर करना कि आप ये सारी चीज़े उसमें अच्छे से पढ़ रहे हो, अपनी NCRT पर focus करना है, learn करके लिख रहे हो, तो in the form of table, tabulate form या फिर flow chart के form में learn करके लिखो, इतना लंबा चोड़ा गाथा नहीं लिखनी होती है, neuron का diagram अच्छे से पढ़ लेना, labeling पढ़ लेना, practice कर लेना, क्यूंकि उन से related label parts के questions पूछे जाते हैं, and hormones, वो आपके phyto hormones हो, plant hormones इसको बोलते हैं, auxin, kibber, lins, cytokinin, ethylene, और आपके epsistic acid, वो चाहें, आपके human hormones ही क्यों ना हो, उन सारे hormones से related आपके case-based question, that is the four marker के question, आप expect कर सकते हो अपने exam में, तो गलती से भी भूल कर भी, मत छोड़ कर के जाना, hormones वाला part, hormones वाला part बहुत पूछा जाता है, even MCQs में भी पूछा जाता है, और रही बात PYQs solve करवाने की, तो आपकी अपनी गुन्नुमाम है, आपको solve करवाने के लिए, उसके लिए तो कोई tension लेने की जरुवत ही नहीं है, आपको, अगर आपको practice करने हैं, तो आप जैसे ये, इस तरीके से session के description box में जाओगे ना, just a second, ये रहा आपका session का description box, session के description box में आपको एक link दिख रहा होगा, उस link पे क्या करना है, आपको बस click करना है, ये link दिख रहा है आपको, इस link पे जब आप click करोगे ना, तो ये link open हो करके आएगा, मैंने अभी sign up नहीं किया हुए, otherwise वो आपसे sign up करने के लिए बोलेगा, sign up में आपको कुछ करने के ज़रत नहीं है, सिर्फ अपना phone number डालना है, phone number पे जो OTP आएगा वो डालना है, और sign up हो जाओगे, उसमें मेरे जितने भी bio के sessions है, वो NCRT marathon हो, one shot हो, whatever sessions you want, सब उसमें available है, कहीं इधर उधर भागने के आपको जरुवत ही नहीं पढ़ेगी, तो एक बार वो link जरूर चेक आउट कर लेना, आप लोगों के लिए काफी जादा useful होने वाला है, क्योंकि सब कुछ free of cost है, कोई पैसे का payment आपको उस particular link को खोलने के लिए नहीं करना है, next and the last चीज मैं आपको यहीं बोलूँगी कि selectivity maintain करनी है, मैंने आपको पहले ही बताया, तो सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, receptors, neuron के functions अच्छे से पढ़ लेने हैं, उसके बाद reflex action पर ध्यान देने का है, reflex action के examples क्या क्या होते है, human brain के parts बहुत important है, वो four brain हो आपका mid brain हो या hind brain, उनके functions जरूर पूछे जाते हैं, आपके animal hormones and plant hormones के functions काफी पूछे जाते हैं, आप इन दों को तब भी एक पल skip कर सकते हो, लेकिन इन दोनों parts को तो बिल्कुल भी भूल करके skip मत करना है, even आपके recent examination में, आपका feedback mechanism के questions भी आए हैं, लेकिन बहुत easy है, उससे जरूरी नहीं है कि इस बार question आ जाये, लेकिन आपके third or fourth topic से तो जरूर से जरूर आएगा आपका, और रही बार reflex action की, तो reflect arc बहुत important है उ आपको, उसके बाद अगर आप learn करने बेटर हो, तो with the help of flow chart आपको learn करना है, third पे focus करने हैं, उनके diagram पे और उनके labelled parts, क्योंकि labelled parts कभी-कभी labeling करने के लिए आ जाते हैं, कभी-कभी labelled parts के functions भी पूछ लिए जाते हैं, और hormones वाला part तो बिल्कुल नहीं skip करना है, क्योंकि hormone स आपके case-based questions सबसे जादा बनते हैं, और priority-wise topic मैंने आपको बता दिये, कि सबसे पहले आपको third और fourth topic पे most important और most priority देनी हैं आपको, उसके बाद आपको second and one topic पे जाना है, क्योंकि इन दो topic से questions जरूर आएगा, और फिर उसके बाद आपका second topic काफी important है, उससे भी question आ सकता है, तो इतना समझाने के बाद, अब जल्दी से जरा session को like कर दो, चैनल को subscribe कर दो and make sure जरूर करना कि आप टेलिग्राम चैनल को join कर लो, ताकि आपसे कोई भी ऐसा amazing session miss out ना हो जाए, क्योंकि ये session काफी important होने वाले है, आपके science board exam के लिए, और अगर आपको गुन्नुमाम को follow कर सकते हो, तो अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते हैं, ऐसे ही next amazing session में तो जाते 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 जारा पटाक से like, share and subscribe कर दो, बाइबाई